तो जबरदस्त हंगामे के बीच BJP के दो विधायकों को मार्शल आउट किया गया, जिसके बाद BJP के विधायकों ने सदन से Walk Out करते हुए पहले धरना प्रदर्शन किया और इसके बाद मीडिया से बातचीत में कई आरोप लगाए गए विजय सिन्हा की तरफ से। सीधे सीधे स्पीकर पर दबाव में काम करने की बात उन्होंने कही, ये तक कह दिया कि आपातकाल लगाने की कोशिश है, ये अघोषित आपातकाल लगाए जाने की गुंडा राज की बात एक बार फिर से विजय सिन्हा ने दोहराई है। तो लगातार आरोपों के बीच BJP का ये जबरदस्त हंगामा, सड़क से लेकर सदन तक BJP जबरदस्त हंगामा करती हुई नजर आ रही है। और एक तरफ जहां विधानसभा मार्च, तो वहीं दूसरी तरफ Bihar विधानसभा में BJP के विधायकों का धरना और धरने के बाद नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा का सरकार पर सीधा आरोप, साथ ही स्पीकर पर उन्होंने दबाव में काम करने की बात कही। अघोषित आपातकाल की बात एक बार फिर से विजय सिन्हा ने दोहराई है। BJP के दो विधायक जीवेश मिश्रा और कुमार शैलेंद्र को मार्शल आउट किया गया। और इस वक्त संवाददाता आशुतोष हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आशुतोष, सड़क से लेकर सदन तक BJP का आज जबरदस्त हंगामा देखने को मिल रहा है। एक तरफ विधानसभा मार्च तो दूसरी तरफ ये हमला विजय सिन्हा का।
मार्शल आउट किया गया, ये काफी दुखद है। इस पे जनता देख रही है, क्योंकि हम लोग अपनी आवाज बुलंद करेंगे। जो शिक्षकों के साथ अन्याय हो रहा है, इस आवाज को बुलंद किया जा रहा है। जो किसान सलाहकार के साथ अन्याय हो रहा था, उसके लिए आवाज बुलंद किया जा रहा है। जो 10 लाख नौकरी का वादा था वो अभी तक नहीं मिला, इसको लेकर के आवाज बुलंद कर रहे हैं। तो हमारा काम है आवाज बुलंद करना, और कोई हमारा आवाज दबा नहीं सकता है, चाहे वो अध्यक्ष ही काहे न हो। आवाज दबाने की कोशिश करेगी तो जनता इसका हिसाब करेगी आने, आने वाले समय में। यही हम लोग का
जनता हिसाब करेगी। और सबसे खास बात यह है कि विजय सिन्हा जी, निंदा प्रस्ताव आ गया है सदन में, निंदा प्रस्ताव आ गया है सदन में आप लोगों के खिलाफ।
ये तानाशाही आपातकाल लगाने वाले लोग इसके अलावे और कर क्या सकते हैं? इनके पास किस तरह से विपक्ष को बोलने नहीं देना, विपक्ष का अपमान करना, विपक्ष के तरफ माइक नहीं दिखाना, आसन से किस तरह से बार-बार धमकी देना, ये दुखद दुर्भाग्यपूर्ण है। और ये बहुमत का दुरुपयोग ही नहीं कर रहे हैं, ये अघोषित आपातकाल लगा दें, आसन की गरिमा गिरा रहे हैं, ट्रेजरी बेंच के इशारे पर ये काम कर रहे हैं। ये मर्यादा को छोड़ चुके हैं, ये राजद के सत्ताधारी दल के प्रवक्ता के रूप में काम कर रहे हैं।
स्पीकर ने साफ तौर पर कर दिया है, जिन्होंने कुर्सियां तोड़ी हैं, कुर्सी उठाया है, उन पर सख्त कार्रवाई होगी, सख्त।
पहले उनकर कार्रवाई करें जो आचार समिति में आसन को बूटों से रौंदा था, इनके उप मुख्यमंत्री जो आदर्श हैं, जरा कार्रवाई करें, साल भर से बैठक नहीं विशेषाधिकार की किए। एक तरफा कार्रवाई आपका गुंडाई का भाषा से बिहार नहीं चलेगा, बिहार लोकतंत्र और संविधान से चलेगा।
अरुण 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 शंकर जी, अब आप लोगों पर एक्शन होगा, कार्रवाई होगी।
चार्जशीटेड उप मुख्यमंत्री को बचाने के लिए वो उल्टे कोतवाल को चोर कोतवाल को डांटे वाली कहावत है, बहुमत का दुरुपयोग कर रहे हैं। अध्यक्ष धृतराष्ट्र के तरह कुर्सी पर बैठे रहते हैं और सत्ता के इशारे पर अध्यक्ष काम करते हैं, तो कुछ भी कर सकते हैं।
आगे की क्या रणनीति है आप लोगों की?
आगे हम लोग अब संसद, संसद से ले, सदन से लेके सड़क तक जाएंगे, अब गांधी मैदान से मार्च करेंगे,
अभी गांधी मैदान में जो मार्च है, आप लोग सब लोग वहीं जा, वहीं जा रहे हैं।
अब वहीं जाएंगे हम लोग।
तो सारे विधायक जो है BJP के अब गांधी मैदान की तरफ जा रहे हैं। जीवेश कुमार भी हैं, जीवेश कुमार को मार्शल आउट किया गया, इंजीनियर शैलेंद्र को मार्शल आउट किया गया। वो सारी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जितने भी विधायक थे अभी, वो अब गांधी मैदान की तरफ मूव कर रहे हैं और वहीं से जो प्रोटेस्ट होगा उस प्रोटेस्ट में सारे विधायक शामिल होंगे। और हम और तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं और विधायकों से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर आगे वो लोग क्या करने वाले हैं और क्यों इस तरह की परिस्थितियां आई हैं। सर, आप लोगों पर अब कार्रवाई करने की तैयारी चल रही है,
कार्रवाई से पीछे कौन हट रहा है? जब ये लोग लोकतंत्र की हत्या करने पर लगे हुए हैं, अपनी बात को, हम लोगों की बात को, विपक्ष की बातों को नहीं रखने दे रहे हैं और उल्टा कार्रवाई की धमकी दे रही हैं, दे रहे हैं, तो हम लोग सब तैयार हैं, कार्रवाई करें जो करना हो।
जो करना है करे। Jibesh Kumar marshal out, Jibesh Kumar ji marshal out कर दिया गया आपको।
ये देखिए, असल में क्या है, एस टी ई टी शिक्षकों का मुद्दा, टी ई टी पास शिक्षकों का मुद्दा मैंने उठाया, इसी विषय को लेकर मार्शल आउट कर दिया। ये तो बेईमानी है। आसन जो है वो एक पक्षीय काम करता है, आसन निरपेक्ष नहीं है। बिहार का नेता प्रतिपक्ष का माइक बंद कर देता है, उनको बोलने नहीं देता है, विपक्ष के सदस्य के तरफ देखता नहीं है। आप वीडियो फुटेज निकाल कर देखिए ना, अगर आसन इस प्रकार बेईमान हो जाएगा तो लोकतंत्र की मर्यादा तार-तार हो जाएगी।
लेकिन अब तो कहा, अब तो स्पीकर ने कह दिया, जिन्होंने कुर्सी उठाया, जो ब-, जो, जो असंवैधानिक कार्य कर रहे थे उन पर एक्शन होगा।
स्पीकर को सद्बुद्धि आए कि इससे पहले जो लोग आसन पर चढ़ गए थे उनको पहले निलंबित कर दें, बिल को ले आउट करें, उनको निलंबित कर दें, हम उनका समर्थन करेंगे।
ये तो जीवेश कुमार थे। और
बेईमानी नहीं करें, बेईमानी नहीं करे, आसन निरपेक्ष होना चाहिए, बेईमानी नहीं करे, जनता देख रही है।
तो स्वाभाविक तौर पर अब BJP के विधायक जो है वो गांधी मैदान की तरफ जा रहे हैं और जो भी BJP के विधायक बचे हैं वो भी अब गांधी मैदान की तरफ प्रस्थान कर रहे हैं। और स्वाभाविक तौर पर अब जो है टकराहट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और स्वाभाविक तौर पर BJP के विधायक अब स्पीकर पर आरोप लगा रहे हैं कि स्पीकर के तरफ से कहीं ना कहीं अनदेखी की जा रही है, जो विपक्ष है उसे मौका नहीं दिया जा रहा है। कैमरा पर्सन सुनील के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।
बिल्कुल, तो अब BJP के तमाम विधायक विधानसभा से निकलकर अब गांधी मैदान जाएंगे और गांधी मैदान से विधानसभा मार्च शुरू होगा।